कि आखिर में जावा में क्या-क्या है, किस तरीके से शुरुआत करनी चाहिए। सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि अगर आपने ये लैंग्वेज सीख ली अच्छे से तो आपको जॉब का प्रॉब्लम कभी नहीं आने वाला। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑनलाइन भी हैं आज और जो लोग हैं ऑफलाइन, आप इस लैंग्वेज के थ्रू करियर कर सकते हो आईटी में। आपको सी, सी प्लस प्लस की ज़रूरत क्यों पड़ती है? लॉजिकली अच्छा होने के लिए सी की, उसके बाद सी प्लस प्लस की ज़रूरत ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का एक बेसिक नॉलेज मिल जाता है हमें, और उसके बाद इस लैंग्वेज की ज़रूरत ये जॉब के लिए। आपको इंटरव्यूज़ में इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इसके बेस पे आप प्रोजेक्ट्स भी बनाते हो। अपने रिज्यूम में जो प्रोजेक्ट आपको मेंशन करने हैं वो जावा के करने हैं। आपको कोई भी प्रोजेक्ट बनाना है वो जावा में बनाना है, ताकि आप उसे रिज्यूम में अपने मेंशन कर सको कि मैंने ये वाला और ये वाला प्रोजेक्ट बनाया हुआ है, ताकि आपको उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाए और आपका काम हो जाए, तुरंत प्लेसमेंट हो जाए। प्रोजेक्ट ही सबसे ज़्यादा रिज्यूम में मैटर करता है आज के टाइम पे, और कुछ मैटर नहीं करता। आपने कितने प्रोजेक्ट्स बनाए और कौन से प्रोजेक्ट बनाए, उसके मॉड्यूल क्या है, आप समझा दोगे, बस काम हो गया। क्योंकि ज़्यादातर 80-90% बच्चे जो है वो प्रोजेक्ट खरीदते हैं, उनको आता नहीं। 5-10% मैं गिन के बोल सकता हूँ कि जो प्रोजेक्ट खुद बनाते होंगे, 100 में से 5 या 10 जो खुद से पूरा बनाते हैं। लेकिन मैं आपको इतना बोल सकता हूँ, अगर आपने पूरा Core Java मुझसे सीख लिया, जो भी मैं पढ़ाऊंगा, आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी प्रोजेक्ट बनाने में। आप खुद से पूरा प्रोजेक्ट बना सकते हो, आपको उतना नॉलेज होगा। और इंटरव्यूज के टाइम पे कॉन्फिडेंस भी अलग लेवल का होता है। अरे मैंने खुद बनाया, मैं दे सकता हूँ इंटरव्यू, कोई भी कंपनी आने दो, कुछ भी पूछने दो, मैं कर सकता हूँ। ये कब आता है? जब आप खुद बनाते हो, नहीं तो मन नहीं करता इंटरव्यू देने का, अरे कैसे दे, हमें तो कुछ आता नहीं। इसलिए आपको बहुत ज़रूरी है कि आप प्रोजेक्ट अच्छे से बनाएं, खुद से बनाएं। देखो सबसे पहले तो जावा का मतलब है, जावा वैसे भी दो पार्ट्स में मैं अभी इस समय डिवाइड कर रहा हूँ, बहुत सारे पार्ट्स हैं। एक है Core Java और एक है Advance Java, ऐसे दो पार्ट्स हैं। और एक बात और बता देता हूँ, ये जो Core Java है, Advance Java, इसके अलावा भी जावा है। मोबाइल डेवलपमेंट के लिए भी एक जावा यूज़ की जाती है, ऐप डेवलपमेंट और अलग-अलग हैं ऐसे। लेकिन ये जो Core Java है ना, इसको स्टैंडर्ड एडिशन भी बोला जाता है। J two Java two S E standard edition बोला जाता है Core Java को। और जो Advance Java है इसे जे टू ई ई बोला जाता है, मतलब एंटरप्राइज एडिशन। ये Advance Java है जिसमें हम प्रोजेक्ट्स बनाते हैं। हमें Core Java सीखना है इसमें, लेकिन बहुत सारे टॉपिक्स मैं कवर कराता हूँ और बहुत समय लगता है जावा को ख़त्म होने में। अभी आप खुद ही देख लो कौन से महीने में मैं शुरू कर रहा हूँ, ख़त्म कम हो कब होगा आपको खुद ही आइडिया आ जाएगा। बहुत सारे बच्चे तो लास्ट लास्ट में बोलते हैं बहुत ज़्यादा पढ़ा दिया इन्होंने, हम खुद ही छोड़ देते हैं क्लास, तो आते ही नहीं। फिर जब एक लिमिट हो जाती है कि अरे यार कितने दिन से चल रहा है, तो फिर वो कम आते हैं वो, लेकिन फिर कम हो जाते हैं स्टूडेंट्स। तो ये भी एक चीज़ है। दूसरी चीज़, जेम्स गोसलिन ने जावा को 1991 में बनाया था ये सब चीज़ें मैंने अपने फर्स्ट पार्ट में थोड़ा सा बताया था, मैंने जस्ट इंट्रोडक्शन ही दिया था, लेकिन फिर भी बता देता हूँ थोड़ा सा। 1991 में बनाया था और ये लॉन्च हुई थी 1996 में, जावा 1.0 जिसे मैं बोलता हूँ, ये लॉन्च हुई थी 1996 में। उसके बाद देखो, उसके बाद मुझे और भी कुछ चीज़ें आपको बतानी है, जैसे कि जावा जो है इसको डाउनलोड वगैरह कैसे करना है, वो सब चीज़ें हमें समझना है। इसके फीचर्स के बारे में जल्दी जल्दी बता देता हूँ आपको जो मैंने बताया था। जावा क्यों दूसरी लैंग्वेजेस से अच्छी मानी गई सी, सी प्लस प्लस से? क्योंकि C Programming और C plus plus platform dependent language थी। मतलब प्लेटफॉर्म मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम, जैसे कि विंडोज होता है, लिनक्स होता है, मैक होता है। मतलब अगर आपने विंडोज में बनाया कोई ऐप तो वो विंडोज में ही चलता था। जा आप अगर आप मैक ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई ऐप बनाते हो तो आपके दोस्त का मैक का लैपटॉप है तो उसी में चलता था। इन्होंने क्या किया, एक जगह बनाओ कहीं भी चलाओ, मैक है, विंडोज है, लिनक्स है, तो ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज थी। इसका सबसे बड़ा पॉइंट था फेमस होने का इसके। आ, दूसरी चीज़ इसमें क्या होता है, क्लास वगैरह भी आता हूँ आगे, उसके बारे में बताऊंगा ही मैं। और अभी तो इस समय बहुत जावा के अलग अलग वर्जन्स हैं, जावा 1.0, फिर 2.0, फिर 3, ऐसे करते हुए जावा 8 आई, फिर 11, 12, 16, 18, 17, अभी तो चल ही रहा है। इतने सारे वर्जन्स आए। मैं आपको बता देता हूँ, जावा जो है ना वो सन माइक्रो सिस्टम्स का प्रोडक्ट है। एक कंपनी है सन माइक्रो सिस्टम्स नाम की, जो 1982 में बनी थी, उसका प्रोडक्ट है जावा। लेकिन 2010 में उसे ओरेकल नाम की कंपनी ने खरीद लिया, एक्वायर कर लिया। किसको? सन माइक्रो सिस्टम्स को। तो अब सन माइक्रो सिस्टम्स को अगर वो एक्वायर कर लेंगे तो जावा भी चली जाएगी ना उसी के साथ, वो तो उसके अंडर प्रोडक्ट है उसका। अब पूरी कंपनी ही ले ली ओरेकल ने। हाँ, लेकिन ओरेकल और ये जो कंपनी है, आपने सुनी होगी ओरेकल, बड़ी कंपनी है ये। गूगल अलग कंपनी है, ओरेकल अलग कंपनी है, दोनों के बीच में बहुत अच्छा नहीं है पहले से ही। इसकी वजह से गूगल ने क्या किया, अपनी एक और लैंग्वेज लाई कोटलिन नाम की, उसे लॉन्च किया। क्योंकि पहले एंड्रॉइड जो हुआ करती थी ना, पूरी जावा बेस्ड होती, जावा ही होता था सब कुछ। लेकिन इन्होंने सोचा कि नहीं, अभी जावा से थोड़ी दूरी बनानी पड़ेगी, इन्होंने कोटलिन को लाया और बोल दिया ये आज से हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज अब कोटलिन है, हम एंड्रॉइड के लिए यूज़ करेंगे। तो कोटलिन को यूज़ किया जाता है, लेकिन अभी भी आज भी कोटलिन से बहुत ज़्यादा बेटर जावा मानी जाती है। जावा बहुत ज़्यादा सिक्योर होती है, रोबस्ट है। रोबस्ट मतलब किसी भी सिचुएशन पे चल सकती है लैंग्वेज, कोई भी काम बोल दो जावा में पॉसिबल है, कोई भी टास्क बोल दो जावा में पॉसिबल है, सब कुछ जावा में किया जा सकता है। आज तक हमने C, C plus plus data structure पढ़ा अगर, तो हमने, और ये भी जावा भी Core Java पढ़ रहा है, हम इसमें ना जो भी एप्लीकेशन बनाएंगे वो ना कंसोल बेस्ड एप्लीकेशन होंगे, मतलब इस तरीके की ब्लैक स्क्रीन होगी।
इस तरीके की। यहीं पे एप्लीकेशन बनेंगे। टेक्स्ट बेस्ड एप्लीकेशन इसे बोला जाता है, ये ग्राफिक्स बेस्ड नहीं है, इसे टेक्स्ट बेस्ड एप्लीकेशन बोला जाता है। तो ये जो है यही हमें Core Java में भी करना है। लेकिन फिर आप सोचोगे कि ऐसे एप्लीकेशन कब बनाने का मौका मिलेगा जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस वाला एप्लीकेशन होगा। ये भी जावा में, लेकिन जावा जब खत्म होगी तब ये शुरू होगा, मतलब Core Java जब खत्म होगी तो ये शुरू होगा। जावा को ना एंडलेस कंसेप्ट भी बोला जाता है, जावा कभी खत्म ही नहीं हो सकती, कितना भी पढ़ो जावा कभी खत्म नहीं हो सकती, ऐसी है जावा, बहुत बड़ी है और उसको पूरा नहीं किया जा सकता, इसीलिए उसको एंडलेस कंसेप्ट भी बोला जाता है। आ, उसके बाद रुको मोबाइल दे दूँ, किसी का कॉल वगैरह अगर आएगा तो। अभी जो मैं ये बता रहा हूँ आप लोगों से कि ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये एप्लीकेशन है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है। हम जब जब Core Java पूरी करेंगे तो इसको भी सीखेंगे ये बनाया कैसे जाता है। एक जनरल एप्लीकेशन होता है, लॉगिन स्क्रीन वगैरह कैसे आती है, ये ग्राफिक्स वाले एप्लीकेशंस है। शुरुआत हम जावा के एंड से करते हैं, इससे पहले हम सी पढ़ते हैं, C++ पढ़ते हैं। ये कब समझ में आता है कि अरे यार ये पढ़ क्यों रहे हैं, इसकी जरूरत कब पता चलती है? जब आप इसके एप्लीकेशन बनाते हो, जब प्रोग्राम में चेंजेस करने पड़ते हैं तब पता चलता है अरे यार यहाँ पे ये कोड की ज़रूरत है, हाँ सही बात है, हमारा लॉजिक अच्छा नहीं, इसके लिए अभी मैं लॉजिक लगा नहीं पा रहा हूँ, मुझे ऐसा करना है। तो आप इधर उधर देखते हो, देख के समझ लेते हो अच्छा ये है क्या। ये लॉजिक कब लगाने आएगा आपको, जब आप पहले से तैयार रहोगे। और C Programming से हम ज़्यादा तैयार होते हैं, जैसे कि आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर का प्रोग्राम मैं बोलता हूँ पढ़ने को, प्राइम नंबर का, फिबोनाची सीरीज का, उसके बाद स्टार पैटर्न का, उसके बाद जितने भी प्रोग्राम्स हैं मैंने आपको फिक्स बताए हुए, सम ऑफ डिजिट का प्रोग्राम है, ये जितने भी प्रोग्राम, फैक्टोरियल है, फिर पावर का है, एलसीएम एचसीएफ, ये प्रोग्राम अगर आप कर लेते हो ना, आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आती कोडिंग में। और ये जिसको नहीं आते उसको C Programming नहीं आती। मैं ये नहीं पूछ रहा हूँ आपसे प्रिंट एफ प्रिंट कैसे कराना है, आ, दो नंबर सेंटर कैसे करवाने हैं, एरे क्या होता है, ये नहीं पूछा जाता। आप लॉजिकली अच्छे होने चाहिए और आप लॉजिकली वहीं से अच्छे बनते हो। इसीलिए आप इन प्रोग्राम्स की 8-10 प्रोग्राम की सिर्फ प्रैक्टिस करो, बाकी कुछ मत करो C Programming में। मैं तो ये भी बोलता हूँ, आप अगर ये 8-10 चीज में अच्छे हो गए ना तो आपको सब वैसे ही आ जाएगा। किसी चीज को पढ़ना है, आपको मालूम है 3 टॉपिक्स है, तीसरा टॉपिक सीखने के लिए पहले 2 आने चाहिए। तो मैं तुमसे क्या बोल रहा हूँ, तीसरा ही करो, तीसरा ही मैंने, पहला 2 छोड़ दो। अब तीसरा करने के लिए तो आपको पहला 2 पढ़ना पड़ेगा, तो वो तो कवर हो ही जाएगा। आप क्या कर रहे हो, सबके पहले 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 टॉपिक पढ़ ले रहे हो और जो तीसरे तीसरे टॉपिक से कुछ नहीं पढ़ रहे हो। मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, इसका तीसरा करो, इसका तीसरा, इसका तीसरा, इसका तीसरा, सब कर लो, बस काम खत्म।
उसके लिए फिर जब आप वो पढ़ने बैठोगे तीसरा, तब लगेगा अरे यार इसके लिए तो मुझे एरे अच्छे से नहीं आता, रुको देख लेता हूँ एक बार एरे, तो इसी बहाने से एरे भी कवर हो गया। अरे इस टॉपिक के लिए फॉर लूप मुझे नहीं आता, तो इसी बहाने से वो भी कवर हो गया। तो ये सब चीज़ें होती है और आपको कम से कम ये भी पता चलने लगता है अरे इसका यूज़ क्या है, इसका यूज़ क्या है, हर चीज़ का। नहीं तो हम एरे पढ़ते हैं पता ही नहीं होता कहाँ यूज़ करते हैं, हम फॉर लूप पढ़ते हैं वाइल लूप कहाँ यूज़ करते हैं पता ही नहीं होता, जिसको प्रोग्राम नहीं आते। तो ये सब चीज़ें होती है। उसके बाद देखो जावा का जो प्रोग्राम हम बनाने वाले हैं, मैं थोड़ा फास्ट गया क्योंकि पहले लेक्चर में मैंने थोड़ा इंट्रोडक्शन दिया था, बहुत स्लो पढ़ाया था उसमें। अभी मुझे आपसे ये बताना है कि वैसे मैंने कुछ प्रोग्रामिंग वगैरह कुछ पढ़ाया नहीं था और जनरली प्रोग्रामिंग ही पढ़ाता हूँ, आप लोगों को पता है मैं थेरी कम पढ़ाता हूँ, जो बोलते रहता हूँ वो सब थेरी रहेगी क्योंकि मेरे पास ना कोई नोट्स है रेडी ना कोई बुक्स है, जो भी मैं पढ़ाऊँगा वो बोलूँगा वो सब कुछ थेरी होगी जो आप सुनोगे एज it is, जो जो मैं बोल रहा हूँ आपको वही मिलेगा, कहीं भी पढ़ लेना, बस मैं आपको कंसेप्ट समझा दूंगा क्या है। नोट्स हमारे ऐप पे जाके आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, वहां से पढ़ सकते हो। और बाकी के सारे प्रोग्राम प्रैक्टिकली जिससे आपको जॉब लगेगी, मेरा ध्यान उस पर है खाली, तो इसलिए आपको उसका बहुत बेनिफिट होगा। और कॉलेज में भी कोई भी क्वेश्चन अगर आता है पढ़ते हो, अरे ये तो सर ने समझाया था ऐसा ऐसा है, आप अपने मन से पूरा का पूरा लिख के आ जाओगे और आपको पता भी नहीं चलेगा आपने पढ़ा था, आपने कभी पढ़ा भी नहीं होगा बुक में तो भी प्रॉब्लम नहीं, तो भी पूरा पेपर लिख के आओगे। तो ये ज़रूरी होता है समझना चीज़ों को, याद करने के मुकाबले समझना हमेशा आसान होता है। एक इतनी मोटी बुक याद करना और किसी कहानी की बुक को पूरा अच्छे से उस कहानी को समझ लेना, इसमें फ़र्क है। याद करना मान लेते हैं किसी और भाषा में लिखा हुआ है, आ, मतलब वो है किसी ऐसी लैंग्वेज में तेलुगु जो आपको समझती नहीं, लेकिन लिखा हिंदी लैंग्वेज में या आपकी लैंग्वेज में, मराठी या किसी भी लैंग्वेज में लिखा हुआ है, जो भी होगा आप उसको पढ़ तो लोगे लेकिन आप समझ नहीं पाओगे। फिर वो बुक याद करके दिखाओ मुझे, और आपने वो बुक आपकी लैंग्वेज में लिखा हुआ है और उसके बाद आप उसको समझ पा रहे हो, फिर याद करो, कितना फर्क है आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। इसीलिए किसी चीज को समझना और याद करना इसमें बहुत फर्क है, और इसीलिए चीजों को समझना चाहिए। और सुनोगे तब समझ में आएगा, बहुत सारे तो सुनते भी नहीं मैं जो बोलता हूँ, सुनोगे नहीं तो फिर आप नहीं सीख सकते। कंसंट्रेशन भी जरूरी आदत होती है, कंसंट्रेशन ना होने की हमारी आदत होती है, तो इसीलिए हम कंसंट्रेशन एक जगह लगा नहीं पाते। तो आप लोगों को थोड़ा योगा वगैरह भी करना चाहिए और घर पे, जिसमें आप थोड़ा कंसंट्रेशन अपनी शक्ति बढ़ा सकते हो, तो उसके ऊपर भी थोड़ा काम करो आप लोग। देखो अभी आ, करना क्या है हमें, मैं जो प्रोग्राम लिखने वाला हूं उसके लिए मैं नोटपैड का यूज करूंगा। जैसे कि ये नोटपैड में मैं ऐसे प्रोग्राम लिखूंगा जावा का। उसके बाद <coughs> उसके बाद ना मैं इस प्रोग्राम को कुछ नाम दे दूंगा, जैसे कि फर्स्ट डॉट जावा। क्यों जावा एक्सटेंशन? क्योंकि अगर आप जावा के प्रोग्राम बनाओगे तो जावा देना पड़ेगा, सी प्लस प्लस के बनाओगे तो dot C P P, Python के बनाओगे तो डॉट पी वाई, सी के बनाओगे तो डॉट सी, ये एक्सटेंशन आपको देना पड़ेगा। अच्छा, प्रोग्राम लिखा, लेकिन ये जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है मतलब विंडोज मेरा इस समय 11 है, ये मुझे बोल रहा है कि ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को तो मैं नहीं जानता, यहाँ तक कि मैं किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को नहीं जानता, तो मैं इस कोड को समझ नहीं सकता, मुझे नहीं पता इस कोड को चलाया कैसे जाता है। इसीलिए आपको ज़रूरत है एक कंपाइलर की। कंपाइलर क्या करेगा, इस कोड को पढ़ेगा और इसको कन्वर्ट करेगा उस लैंग्वेज में जिस लैंग्वेज में हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम जिस लैंग्वेज को समझ सकता है, उस फॉर्मेट में कन्वर्ट करके वो देगा। अब मान लेते हैं, चलो इसने कन्वर्ट किया, इस कंपाइलर ने कन्वर्ट करके एक नई फाइल बना दी। सी में भी बनाता है डॉट सी वाली फाइल को, compiler converts the source code into machine code, machine मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम बना दी। सी अगर लैंग्वेज है तो बना देगा वो डॉट ई एक्स ई, अगर सी लैंग्वेज है तो इसको ऑपरेटिंग सिस्टम इजीली समझ जाएगा, मतलब वो खुश भी हो गया, अरे हाँ ई एक्स ई फाइल है मैं इसको चला सकता हूँ, डॉट सी फाइल को मैं नहीं चला सकता। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये हो रही है कि आपने कंपाइल तो किया इस प्रोग्राम को, एक नई फाइल बनी, लेकिन उसका एक्सटेंशन रहेगा फर्स्ट डॉट क्लास, और ऑपरेटिंग सिस्टम फिर बोलेगा अरे मैं इसको भी नहीं समझ सकता, आपने ये क्या किया, आपने क्लास फाइल बना दी, मैं तो ई एक्स ई फाइल समझता हूँ, जैसे सी सी प्लस प्लस में आप करते थे वैसा ही कंपाइलर आपका नहीं है क्या ये वाला, ये तो कुछ अलग लग रहा है मुझे। अगर वैसा ही कंपाइलर होता तो बड़े आसानी से मैं उसको समझ लेता, लेकिन मैं इसको नहीं समझ पा रहा हूँ फर्स्ट डॉट क्लास को। एक काम करो, आप अपने लैपटॉप में मेरे ही ऑपरेटिंग सिस्टम, मैं खुद ही हूँ, मेरे अंदर एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दो जिसका नाम है जेवीएम, जावा वर्चुअल मशीन। वो क्लास फाइल को समझता है, आप उसको इंस्टॉल कर दोगे तो मुझे ओवरऑल आइडिया आ जाएगा। तो जेवीएम जो है वो आपकी क्लास फाइल को एग्जीक्यूट करने के लिए है। तो जेवीएम जावा वर्चुअल मशीन आपकी क्लास फाइल को रन करने में आपकी मदद करेगा। तो रन करने वाला पार्ट अलग, कंपाइल करने वाला पार्ट अलग, दो प्रोसेस की जाती है, एक कंपाइल करना, एक रन करना। आपने आज तक C Programming में भी एक बार कंपाइल और एक बार रन किया है, दो अलग अलग चीजें हैं। तो कंपाइल भी करना है और आपको रन भी कराना है, दोनों काम कराना है। तो कंपाइल तो आपका कंपाइलर कर रहा है, रन जेवीएम कर रहा है, किसकी मदद से कर रहा है? इंटरप्रेटर की मदद से कर रहा है। इंटरप्रेटर ही रन करेगा।
बहुत सारे लोगों को फिर डिफरेंस समझता नहीं कंपाइलर और इंटरप्रेटर का, सोचते हैं दोनों एक होता है। अभी मैंने आपको प्रूफ करके दिखा दिया दोनों अलग अलग है। एक कंपाइलर कंपाइल कर रहा है, इंटरप्रेटर रन कर रहा है। रन कैसे करता है बताता हूँ, उसकी प्रोसेस देखो कैसी है। उसका रन करने का स्टाइल थोड़ा अलग होता है, मैं आपको वो भी बताता हूँ कैसे वो रन करता है। वो किसी भी क्लास फाइल, वैसे भी क्लास फाइल को रन करता है, मैंने आपको बताया हुआ है क्लास फाइल को वो रन कैसे करता है वो देखो अभी। उस चीज को भी आप समझ लोगे, अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। नया ही बनाऊं क्या, पुराना लोड हो रहा है ना इसके लिए, ठीक है हो जाएगा वो। आ, मैं ये बोल रहा था आपसे कि आपने प्रोग्राम लिखा फर्स्ट डॉट जावा, आपने उसको कंपाइल किया, ये हटा देता हूं पहले तो। हाँ, सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे बनाता हूँ प्रोग्राम। मान लेते हैं आपने यहाँ पे प्रोग्राम लिखा, इसका नाम है फर्स्ट डॉट जावा। एक नई फाइल बनी, कंपाइलर ने एक नई फाइल बनी बनाई और उसका क्या नाम है, फर्स्ट डॉट क्लास। और इस फाइल को रन करने के लिए कौन बैठा है इधर, जेवीएम। और इनके बीच में कौन है, इधर है इंटरप्रेटर। समझे? अब क्या होता है, मान लेते हैं आपने जावा का प्रोग्राम लिखा, यहाँ पे भी अंदर कुछ तो कोड ही होगा, भले आप पढ़ ना पाओ लेकिन क्लास फाइल के अंदर भी कोड ही होता है। सबसे पहले इंटरप्रेटर आता है, वो यहाँ से एक लाइन को पढ़ता है, जैसे कि इसको पढ़ा उसने, आता है यहाँ पे और इस प्रोग्राम को यहाँ पे रन करता है स्क्रीन पे। फिर आता है, एक लाइन को उठाता है और फिर रन करता है, फिर आता है, एक लाइन को उठाता है, रन करता है, एक एक लाइन को उठाएगा रन करेगा, एक एक लाइन को उठाएगा रन करेगा, ऐसे करता है। पूरा का पूरा एक साथ रन नहीं करता जैसे कि C Programming के अंदर होता है, जो कंपाइलर होता है कंपाइल भी और रन दोनों कर रहा है। तो वहां पे क्या हो रहा है कि वो क्या कर रहा है, पूरे के पूरे कोड को एक साथ कंपाइलर रन कर सकता है, कंपाइल एंड रन। यहाँ पे इंटरप्रेटर है ना, कंपाइलर बस कंपाइल करने के लिए, रन करने के लिए कंपाइलर नहीं है, यहाँ इंटरप्रेटर है। तो वो क्या करता है, एक एक लाइन को रन करता है। तो बाद में देखा जावा वालों ने, अरे ऐसे तो समय लग जाएगा, एक काम करते हैं, एक लाइन को उठा के जब ये रन कर रहा है तो ये यहाँ पे रुके नहीं, चला जाए दूसरी लाइन को लाने के लिए, रुका रहेगा तो ये समय लगाएगा। तो एक काम करो, जब तक इसको रन कर रहे हो आता है दूसरा लाके रेडी रहता है, जैसे उसका पूरा हुआ देता है दूसरा जाके लाके रेडी रहता है, तो ये बहुत फास्ट चलता है। तो ये ऐसे काम करता है। तो मैं आपको यही बता रहा था कि ये बहुत ज़्यादा फास्ट है, थ्री टाइम्स फास्टर है ये जावा लैंग्वेज। किससे? पाइथन से। Three times faster than Python language. अब आप सोचो। दूसरी चीज, ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगता है बच्चों को जावा, एज मतलब जावा ही एक ऐसी लैंग्वेज है, सारी लैंग्वेजेस छोड़ दो और जावा छोड़ दो ऐसे, लेकिन मुझे लगता है यही सबसे इजी है। जब आप समझोगे तो चीज़ें समझ में आएगी। और आगे चलते हैं। हाँ, लेकिन आप सोच रहे होगे कि मैं तो प्रोग्राम नोटपैड में लिखने वाला हूँ, कहाँ गया नोटपैड? ये सॉफ्टवेयर है यहाँ पे। चलो मैंने जावा का प्रोग्राम टाइप कर लिया, ये जावा का प्रोग्राम मैंने टाइप किया, और मैं क्यों नोटपैड यूज करने वाला हूँ अभी अभी समझाता हूँ आपको। अब इस प्रोग्राम को कंपाइल करने वाला है कौन? यहाँ पे कहीं कंपाइलर है क्या? नहीं, इधर भी नहीं है, इधर इधर भी कहीं नहीं है, इधर भी नहीं है। तो कंपाइलर है नहीं, तो इस प्रोग्राम को कंपाइल करके नई फाइल आखिर में बनाएगा कौन? सवाल तो ये है। इसीलिए आपको जावा को डाउनलोड करना पड़ेगा। जावा डाउनलोड कैसे करते हैं वो बताता हूँ। पहले आपको यहाँ पे जस्ट सर्च करना है जावा डाउनलोड, सर्च कर लिया, यहाँ पे Website आएगी जावा डॉट कॉम या फिर ओरेकल डॉट कॉम। मैंने आपको बोला ना ओरेकल क्यों आ रही, क्योंकि ओरेकल का प्रोडक्ट है अब जावा। तो इस पे क्लिक करोगे तो एक Website आगे की ओपन होगी, दिखा देता हूँ, मैंने क्लिक कर दिया है। यहाँ बोल रहा है जावा 19 एंड 17 अवेलेबल नाउ, कर दो क्लिक जो भी आपको चाहिए उसके ऊपर। यहाँ लेकिन नीचे लिखा हुआ है आपको कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए चाहिए, लिनक्स के लिए चाहिए क्या, मैक के लिए चाहिए या फिर विंडोज़ के लिए। मैं तो बोलता हूँ मुझे विंडोज़ के लिए चाहिए क्योंकि मेरा लैपटॉप विंडोज़ वाला है। आप यहाँ पे जो इंस्टॉलर है इस पर क्लिक कर दो, किस पे भी क्लिक कर दो, ये बीच वाला ठीक है क्योंकि फिर आपको कॉम्प्रेस फाइल वगैरह नहीं आएगी, विन आर ए आर वगैरह सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है इसके लिए। आप इसको बीच वाले को क्लिक करो, आपका डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा, डाउनलोड कर लो। या तो हमारा टेलीग्राम का चैनल है, आप वहाँ जाओ, वहाँ पे जावा सर्च करोगे तो आपको ऊपर ही मिल जाएगा जावा की फाइल, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। दोनों रास्ते हैं आपके पास। तो इस तरीके से आप डाउनलोड करोगे, दिखा देता हूँ क्लिक करके, ये देखो डाउनलोड स्टार्ट हो गया। यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है नीचे इस तरीके से।
तो वैसे तो है मेरे पास, इसके लिए इसे रोक देता हूँ, यहाँ से ज़रूरत नहीं है। बस आपको जब डाउनलोड कर लोगे तो क्या करना है बताता हूँ। आपको उस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद स्क्रीन पे सबसे पहले लिखा हुआ आएगा नेक्स्ट, उस बटन पे क्लिक करना, फिर आएगा नेक्स्ट, फिर आएगा नेक्स्ट, फिर आएगा नेक्स्ट और फिर आएगा फिनिश। खत्म हो गया इंस्टॉल। और कुछ भी नहीं करना है जावा को इंस्टॉल करने के लिए, बस इतना ही है। उसके बाद आप जब देखोगे इंस्टॉलेशन, वो यहाँ पे दिखाई देगा सी ड्राइव में, प्रोग्राम फाइल्स के अंदर। किधर है जावा? जे से जावा, हाँ यहाँ पे है, ए से एप्पल, जे से जावा। देखे यहाँ पे जावा है, इसके ऊपर मैं डबल क्लिक किया, जेडीके नाम का फोल्डर मुझे दिखाई दे रहा है, उसके अंदर आया। अब यहाँ पे ये फाइल्स हैं, ये अपने आप बन गई है, मैंने नहीं बनाई हुई है। यहाँ पे मैंने कुछ ये डाली थी फाइल, डर्बी नाम की एक डेटाबेस होता है। जब आप इंस्टॉल करोगे तो ये फाइल आपको नहीं मिलेगी, ये तो मैंने प्रोजेक्ट बनाते समय बाद में ऐड किया हुआ है, आप मत करना, तो ये छोड़ दो। सब आपको सब कुछ रेडीमेड मिलेगा। उसके बाद बीन फोल्डर में जाता हूँ। बीन फोल्डर में जाने के बाद मैं आपको ना जावा बटन दबा के दिखाता हूँ। जी दिख रहा है कि एक फाइल जावा नाम की, एक फाइल है जावा सी नाम की, दो फाइल्स हैं, ये दोनों ऐप है। ये देखो इनके आगे लिखा है एप्लीकेशन, इसके भी आगे लिखा है एप्लीकेशन। तो ये है किसी फोल्डर के अंदर, समझाता हूँ ये क्या होता है। तो ये जो जावा सी दो फाइल्स हैं, एक जावा सी और जावा नाम की, वो क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। एक फाइल का नाम है जावा सी और एक फाइल का नाम है जावा, ये दोनों ऐप है। ये फाइल्स क्या बोल रही हैं, ये ऐप ये बोल रही है कि पहले ये बताओ किस फाइल को कंपाइल करना है, मुझे बताओ, मैं उसे कंपाइल करूंगी और एक नई फाइल बनाऊंगी। तो आप जावा सी को वो फाइल बताओगी जिसे आपको कंपाइल करना है। आपने प्रोग्राम टाइप किया था ना, उसको सेव कर लेना, और वो जो फाइल सेव करोगे कुछ तो नाम दोगे ना, फर्स्ट डॉट जावा या कुछ तो अपने मन से कुछ तो दोगे। तो आप जो भी नाम दोगे, जैसे फर्स्ट डॉट जावा, तो बस आपको जावा सी के आगे लिखना पड़ेगा फर्स्ट डॉट जावा, जिस फाइल को कंपाइल करना। कंपाइल करने के बाद आपको भी पता है एक नई फाइल बनेगी, क्या नाम होगा उसका, फर्स्ट डॉट क्लास। लेकिन डॉट क्लास लगाने की जरूरत नहीं, इसको रन किया जाएगा। जावा एप्लीकेशन बोलता है मैं तो क्लास फाइल को सिर्फ रन कराना जानता हूं, तो मुझे देना तो क्लास फाइल देना, जावा फाइल मत देना, मैं रन नहीं कर पाऊंगा। बहुत सारे बच्चे यही गलती करते हैं, जब पहली बार प्रोग्राम करते हैं ना तो जावा और उसके आगे भी फर्स्ट डॉट जावा ही लिखते हैं। नहीं, Java C first dot Java compile कर लो, एक नई फाइल बनेगी फर्स्ट डॉट क्लास, उसको रन करना है। तो आपको वो रन कौन करेगा, जावा करेगा। तो दो एप्लीकेशन इसलिए है, एक कंपाइलिंग के लिए और एक रन करने के लिए। लेकिन आप बोलोगे इसे रन कहाँ करना है, कमांड प्रॉम्प्ट में। ये क्या, कमांड प्रॉम्प्ट में यहाँ आपको लिखना पड़ेगा जावा सी और उस फाइल का नाम जो भी होगा फर्स्ट डॉट जावा, ऐसे ऐसे इंटर दबाना पड़ेगा। ये बोल रहा है फाइल नॉट फाउंड, बनाई किधर अभी तक, मैंने प्रोग्राम भी नहीं लिखा तो बोलेगा ही फाइल नॉट फाउंड। मैं प्रोग्राम लिख देता तो ये नहीं बोल पाता ऐसा। लिख दूं प्रोग्राम, लिख देते हैं। तो आपको दिखाता हूं <clears throat> कहाँ गया, इसको सेव नहीं किया, लिखा तो है सेव नहीं किया। एक काम करते हैं, मैं एक बेसिक प्रोग्राम बताता हूँ, उसको मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा, एक एक वर्ड को एक्सप्लेन करूंगा, बस एक बार लिख देता हूँ। दिखाना है मुझे कंपाइल कैसे होता है और ये सब क्यों लिख रहा हूँ, एक एक वर्ड को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ आपको। ऐसी कोई भी चीज नहीं जो बच जाए। कभी भी आपसे कुछ भी पूछा जाए आपको आना ही चाहिए, मतलब मैं नहीं, कोई भी पूछे तो आपको आना ही चाहिए। मैं तो पूछूंगा ही। स्ट्रिंग कुछ प्रिंट कराना है मुझे, हेलो प्रिंट कराना है तो मैं लिख देता हूँ हेलो, और इसका नाम रख देता हूँ हेलो, बस। हाँ ये बोल रहा है सेव एज, सेव करना है आपको, हाँ सेव करना है मुझे, किधर पता है, डेस्कटॉप पे। तो क्या नाम रखूँ इसका, फर्स्ट डॉट जावा ही रख देते हैं। रख दिया, सेव कर दिया। देखते हैं डेस्कटॉप पे फाइल आई, आ गई, देख लो आ गई ना। करूँ डबल क्लिक उस पर, हाँ वही है। फिर से करता हूँ कंपाइल, देखो फिर बोल रहा फाइल नॉट फाउंड। आप कौन से पाथ पे चेक कर रहे हो, ये तो कोई और पाथ है सी ड्राइव का, और आपने रखा कहाँ पे उस फाइल को, डेस्कटॉप पे, तो कैसे मिलेगी, ये तो बात सही है। तो सी एल एस दबाता हूँ, जिसे क्लियर स्क्रीन बोला जाता है, किया क्लिक। उसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ सी डी, चेंज डायरेक्टरी जिसे बोला जाता है। अगर आपको डायरेक्टरी चेंज करनी है, मुझे जाना है डेस्कटॉप पे, आ गया मैं डेस्कटॉप पे। अब आप कर सकते हो, लेकिन आप बोलोगे मुझे पाथ वगैरह वाला टेंशन नहीं चाहिए, क्या कोई और आसान रास्ता है क्या? आपका प्रोग्राम जहां पे है वहां पे कीबोर्ड पे शिफ्ट बटन है, उसको दबा के रखो और राइट क्लिक करो। इस समय ऑनलाइन वालों को मैं बता दूं कि मैंने शिफ्ट बटन दबा के रखा था और फिर मैंने राइट क्लिक किया। देखो यहाँ पे आ गया open power shell window here. फिर से राइट क्लिक करता हूँ, ये देखो शिफ्ट प्रेस करके राइट क्लिक किया इस बार, तो ओपन इन टर्मिनल भी आया, दोनों में से कुछ भी चलेगा। इस पे क्लिक करो, ये ओपन हो गया। देखो डेस्कटॉप वाला पाथ आ गया, डालना पड़ा नहीं डालना पड़ा। लेकिन अगर यही चीज आप किसी और पाथ में होते, जैसे ये क्या है इसके अंदर यहाँ पे मान लेते हैं Node JS, ये अलग फोल्डर है, इधर शिफ्ट मान लेते हैं इसको रन करना है पैकेज को, शिफ्ट प्रेस करके राइट क्लिक करो, आया ओपन टर्मिनल। पाथ देखो क्या है।
आ रहा है ना पूरा पाथ। सीडी वगैरह लिखने वाला टेंशन ही खत्म करो। या फिर एक और आपका टेंशन खत्म करता हूं, आप यहीं पे सीएमडी टाइप कर दो और एंटर दबा दो, ओपन हुआ, देख लो, ये तो और आसान है। सीएमडी कमांड प्रॉम्प्ट के लिए सीएमडी। आप ऊपर जाके दो तरीके हैं, हाँ यहाँ पे, लेकिन आप बोलोगे इधर कैसे करें, यहाँ करके दिखाओ, यहाँ नहीं कर सकता मैं, लेकिन और किसी फोल्डर में तो कर सकता हूँ। फाइल एक्सप्लोरर होना, ओपन होना चाहिए। ये देखो ये ओपन हुआ, इसको फाइल एक्सप्लोरर बोलते हैं, पूरे स्क्रीन को जो आपको दिख रहा है। हाँ यहाँ पे कहीं जगह है, यहाँ कर सकता हूँ। आया, मतलब ये कहाँ पे, विंडोज के अंदर का चीज है ये, ये जो आपको दिख रहा है। तो आप ऐसे कर सकते हो, लेकिन ठीक है डेस्कटॉप की बात है। हाँ लेकिन क्यों ना मैं डेस्कटॉप पे करके देखूं। C L S clear screen run करना है। क्या नाम है हमारे प्रोग्राम का, क्या, फर्स्ट डॉट जावा। लेकिन पहले जावा सी एप्लीकेशन को बोलना है, जावा सी को, कि तुम हमारे प्रोग्राम को रन करो, कंपाइल करो, सॉरी रन मत करो, रन तो जावा करेगा। दोनों को अलग अलग काम बताना। जावा सी से कंपाइल करवाना, उसके नाम में भी सी है, फर्स्ट डॉट जावा। कम जैसे इंटर दबाऊंगा देखते हैं क्या कोई फाइल क्रिएट होती है क्या। दबाया तो हूं मैं, हाँ क्रिएट हो गई। देखे ये फाइल अपने आप क्रिएट हो गई जैसे कंपाइल किया। किसने करके दी? जावा सी ने उसको कंपाइल किया और एक नई फाइल, क्या एक्सटेंशन है पढ़ लो, क्लास। इसको रन करने वाला कौन है? जावा। किसको? फर्स्ट डॉट क्लास लिखने की जरूरत नहीं। एंटर दबाओ, ये देखो प्रिंट हो गया हेलो, बस इतना ही है। ऐसे रन किए जाते हैं प्रोग्राम। क्या लिखना है, क्लास क्यों लिखना है, पब्लिक क्यों लिखना है, स्टैटिक क्यों लिखना है, वॉइड क्यों लिखना है, मेन क्यों लिखना है, स्ट्रिंग क्यों, system dot out dot print L N में सिस्टम क्यों लिखना है, आउट क्यों लिखना है, सब बताऊंगा। ऐसी कोई चीज नहीं जो आपको पता नहीं रहेगी। और इतना इजी लगने लगेगा एक हफ्ते के बाद आपको जावा। आप बोलोगे मुझे पाइथन से तो अच्छी जावा लग रही है, सी से तो अच्छी जावा लग रही है, सी प्लस प्लस से अच्छी तो जावा लग रही है, ऐसा ज़रूर आप सोचोगे। हाँ लेकिन उसके लिए आपको रेगुलर आना पड़ेगा। अगर आप अगले दो दिन नहीं आते हो, अगले मंडे को आते हो, फिर मैं पहुंचा रहूंगा रैपर क्लास पे या किसी टॉपिक पे, लेकिन आपको ये समझेगा नहीं क्लास क्या है, मैं क्लास क्यों लिख रहा हूँ, system dot out dot print L N क्यों लिख रहा हूँ, स्टैटिक क्यों लिख रहा हूँ, फिर आपको समझेगा नहीं। तो आप उसको सोचते रहोगे और मैं पढ़ाते रहूंगा, आप उसको सोचते रहोगे मैं पढ़ाते रहूंगा, तो और टॉपिक्स निकल जाएंगे। जब तक आप उसको समझोगे तब तक मेरे बहुत सारे टॉपिक्स हो जाएंगे, तो आप कभी नहीं सीख पाओगे। आपको लगेगा कि मैं शायद अच्छा नहीं पढ़ा पा रहा हूँ। हाँ आपको रेगुलर आना पड़ेगा, तभी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। तो ये चीज़ ध्यान में रखो। एक बात ये हो गई। दूसरी बात ये है किसी किसी की प्रॉब्लम क्या होती है वो भी बताता हूँ। जैसे कि आपने यहाँ पे प्रेस किया था, शिफ्ट प्रेस करके राइट क्लिक किया था, जावा सी लिखा, तो आप सोच रहे होगे ये वाली फाइल कैसे मिल गई इसको, ये भी तो किसी फोल्डर के अंदर है जावा सी, ये भी फाइल ही है ना आखिर में। ये कहाँ पे है दिखाता हूँ। सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल्स के अंदर, जावा के अंदर, जेडीके के अंदर, बीन के अंदर, इधर है कहीं तो जावा सी नाम की फाइल, इधर। इसका क्या पाथ है? इतना बड़ा पाथ। हाँ, अगर इस पाथ पे मैं ओपन करता तो बात अलग था, जावा सी मिल जाता। डेस्कटॉप पे कैसे ये मिल जा रही है? नॉट फाउंड क्यों नहीं आ रहा है? जावा सी की जगह मैं जावा बी एंटर कर देता हूँ। ये बोल रहा है जावा बी क्या है, हमें नहीं पता, कुछ भी नहीं मिल रहा। अगर ये किसी और फोल्डर में फिर भी नहीं मिलेगी, फोल्डर गलत है ना आपका। तो जावा सी क्यों मिल रही है? जब आप जावा इंस्टॉल करते हो ना तो इंटरनली एक पाथ सेट होता है, दिखाता हूं मैं। कभी कभी किसी किसी के लैपटॉप में पाथ सेट नहीं होता, शुरुआत में थोड़ी सी चीजें होती है, बाद में आप समझ जाओगे। ये देखो इन्वायरमेंट वेरिएबल मैं सर्च करता हूँ, ई एन वी मैंने सिर्फ दबाया है, ई एन वी, तो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है edit the system environment variable, इस पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स में जाता हूँ। आप यहाँ पे देखो कहीं ना कहीं जावा का पाथ ऑलरेडी सेट होगा, दिखाऊं आपको? यहाँ पे देखते हैं, ये पाइथन का पाथ सेट है, ठीक है, पाइथन का भी सेट होता है, जावा का इधर ही किधर होगा। हाँ ये देखो C program files Java JDK 1.82 और ये देखो बीन दिख रहा है, पाथ सेट है। अब उस पाथ के अंदर जितनी भी फाइल्स हैं सबको आप कमांड प्रॉम्प्ट में कभी भी कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो, जितनी भी फाइल है। दिखा देता हूँ रुको, और कोई फाइल देखते हैं, रुको उस फोल्डर के अंदर जाता हूँ, कौन सी फाइल है, और यहाँ पे जावा पी है, पी भी है, Java P, J C M D, Java W, दिखाऊं इसको चला के, ये देखो सी एम डी, कहीं से भी, अभी तो मैं दूसरे किसी फोल्डर में हूँ, यहाँ जावा सी लिख के देखते हैं सिर्फ। हाँ चल रहा है, पाथ सेट है, इसीलिए ये जावा सी चल गई। जावा डब्ल्यू भी है ना, जावा डब्ल्यू, रुको इसको क्लियर कर दूं नहीं तो आपको दिखेगा नहीं। हाँ जावा डब्ल्यू, हाँ ये एरर नहीं आई कोई, ये फाइल ऐसे ही चलती है, एरर आ जाती है मतलब वो फाइल नहीं मिली। तो ये पाथ सेट है, इसीलिए आप उस, उस पाथ के सारे फाइल्स को एक्सेस कर सकते हो। आपका डेस्कटॉप का पाथ सेट कर दूं क्या? अभी डेस्कटॉप पे कोई फाइल है, रुको क्या नाम है उसका, फर्स्ट, ये देखो पढ़ो क्या नाम है, फर्स्ट ना, लिखो क्या, फर्स्ट डॉट जावा।
आया फाइल नॉट रिकॉग्नाइज्ड, लेकिन अब मैं उस पाथ में जाता हूँ, कौन से, देखो राइट क्लिक किया और आ गया, हाँ डेस्कटॉप पे आया। अब लिखूं फर्स्ट डॉट जावा डायरेक्ट, आपकी कोई भी फाइल हो, टेक्स्ट फाइल भी आप लिखते हो ना नोटपैड में कुछ तो लिखते हो, तो एंटर करो, हो गई ओपन, हो गई ना रन, मिल गई उसको। क्यों? क्योंकि आप उसके डेस्कटॉप पे ढूंढ रहे थे सिर्फ। कोड ब्लॉक्स ढूंढ के दिखाऊं, ये क्या कोड ब्लॉक्स इधर है, लिखूं कोड ब्लॉक्स डॉट ई एक्स शायद लिखना पड़ता है, नहीं कोड ब्लॉक्स सिर्फ लिखूं क्या, वो शॉर्टकट है ना इसके लिए नहीं चल रहा है। और कोई फाइल है सी एस ऐप, ये फाइल तो नहीं है वैसे, लेकिन इसको लिख के देखता हूँ, सी एस ऐप, ये भी नहीं, ऐसे नहीं लिख सकते, फाइल का नाम लिखना पड़ता है कोई भी। अब ये सब शॉर्टकट्स हैं, मैं किसी और फोल्डर में होता तो मैं वहां पे लिख सकता था, ठीक है, फाइल का नाम बताना पड़ता है यहाँ पे। तो मुझे आपसे यही बताना है यहाँ पे कि अगर आप डेस्कटॉप का भी पाथ सेट कर दो तो कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो डेस्कटॉप की किसी भी चीज़ को, कहीं से भी। लेकिन हमें कहीं किसका भी पाथ सेट नहीं करना है। जावा पहले से इंस्टॉल हो रहा है, पाथ भी सेट हो रहा है, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत है ही नहीं। जो पढ़ा रहा हूँ डायरेक्ट जाओ, जिस प्रोग्राम को रन करना है वहाँ पे राइट क्लिक करो, टर्मिनल ओपन करो, बस जावा सी लिखो और उसके बाद उस फाइल का नाम जिसको रन करना है, बात खत्म, कंपाइल वगैरह जो भी करना है। ज़्यादा दिमाग में मत रखो कि इसको रन करना है उसको रन करना है, इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है। इन्वायरमेंट वेरिएबल क्या होता है। हाँ, अगर आप जावा 8 को डाउनलोड करते हो, पुराने जावा को, तो आपको ना इन्वायरमेंट वेरिएबल में पाथ सेट करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है बताऊं मैं? खुद से करना पड़ता है, आपको जाना पड़ता है। अगर आपने जावा 8 डाउनलोड किया, वैसे कंपनी में जावा 8 ही यूज़ होता है। जावा में आया मैं, जेडीके में आया, बीन में आया, यहाँ पे ये पाथ को कॉपी करता हूँ, कॉपी कॉपी कर लिया। उसके बाद आना है मुझे इन्वायरमेंट वेरिएबल में आया, उसके बाद इन्वायरमेंट वेरिएबल में क्लिक करना है, न्यू पे जाना है, इधर लिखना है पाथ, पाथ, और यहाँ पे ये पाथ पेस्ट कर देना है जिधर आपके जावा सी और जावा है वो वाला, और ओके ओके ओके, बस पाथ सेट हो गया। कब? जब जावा 8 डाउनलोड करोगे। हो सकता है किसी का बहुत पुराना लैपटॉप हो या उसने पुराना वर्जन डाउनलोड किया हो, नया नहीं। नए में तो ऑटो सेट हो जाता है, आपका बहुत सारा समय बच जा रहा है, आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ रहा है। लेकिन ठीक है, पहले ये पूरी प्रोसेस मुझे करके बतानी पड़ती थी सबको। जो एक डेढ़ साल पहले जब मैं पढ़ाता था तो जावा 8 ही होता था, तब वही यूज़ करते थे, अभी भी वही करते हैं, लेकिन कर रहा हूँ मैं, ये आपके लिए नया है, नहीं तो आप वही वाला भी यूज़ कर सकते हो। जावा 8 अच्छा है, वो स्टेबल है। कभी कभी कोई कोई नया अपडेट आता है तो कुछ ना कुछ उसमें बग होता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, तो उसके अपडेट्स आते रहते हैं। जैसे विंडोज़ 11 आया है तो ज़रूरी नहीं एकदम प्रॉपर है, कुछ ना कुछ हो सकता है, ऐसा करने पे वो लॉन्ग टर्म पे पता चलता है, तो उसके अपडेट्स आते रहते हैं समय के साथ। हाँ, लेकिन इतना पता है विंडोज़ 10 स्टेबल है।
आप कैसे भी उसको यूज़ करो, अब तो वो बंद हो, हो गया है, लेकिन फिर भी तो वैसी चीज़ है। तो ये सब मुझे आपको बताना था, इतने लेक्चर में मैंने ये बताया है। अगले लेक्चर से जो मैं पढ़ाने वाला हूँ आपको, आपको क्लास पढ़ाऊंगा क्या होता है, फिर फंक्शंस क्या होते हैं वो बताऊंगा, क्लास के अंदर ही फंक्शन को क्यों लिखा जाता है, क्यों मैं इस फंक्शन को, ये जो मेन नाम का जो फंक्शन है ये, इसको मैं क्लास के बाहर आ, क्यों नहीं लिख सकता यहाँ पे ऐसे, क्यों क्लास के अंदर ही हर फंक्शन को लिखना पड़ता है, ये सब के बारे में हम अपने अगले लेक्चर में बात करने वाले हैं। आज मुझे यहीं तक बताना है, तो कल आओगे जब आप तो इन सब चीज़ों को कंटिन्यू करेंगे हम। हाँ, आज के बारे में किसी को कुछ पूछना है तो अपने सवाल पूछ सकता है, कुछ अगर किसी का कोई डाउट है, पूछना चाहते हो कुछ, तुम लोग कुछ पूछना चाहते हो, कोई चीज़ है जो तुम लोगों को नहीं समझी है, तुम्हें कुछ पूछना है लास्ट में, समझा है? ठीक है, जा सकते हो फिर आज। ऑनलाइन वालों को कुछ पूछना है? ऑनलाइन भी बहुत सारे स्टूडेंट्स थे, किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो आप। नहीं ना? चलो फिर बाय सबको।